आपने भगवान कहा और भगवान कहते ही लगता है जैसे कोई व्यक्ति है कहीं पर बैठा हुआ कहीं पर रह रहा भगवान को आपने व्यक्ति के रूप में कहा तो आपने भगवान को छोटा कर दिया और उसी समय मुश्किल हो गई उसी समय तमाम प्रकार की धारणाओं का ख कोई कहेगा वो चत्रभुजी है, कोई कहेगा त्रभुजी है, कोई कहेगा दो भुजाओं वाला है, कोई कहेगा साज त्रभावु है, हजार हजार भुजाओं वाला है, कोई कहेगा एक मुखी है, कोई कहेगा पंच मुखी है, पांच मुख वाला है, कोई कहेगा हाथी के र में देखने लगता है जबकि भगवान नहीं भगवत्ता है रश रूप है कितना अद्भुठ सुत्र है व्यक्ति वाची नहीं है इसलिए मैं कहूं कि वह रश का अन्हों जिस व्यक्ति को हो गया उसको तो हम भगवान आसानी से कह सकते हैं जैसे सद्गुरु नानक को हुआ बुद्ध को हुआ तो हम भगवान बुद्ध कहें महाबीर को हुआ हमने भगवान महाबीर कहा क्योंकि रश रूप में उनके अनुभों में उतर गया चौबिस घंटे आनंद की तरंग उनके जीवन में प्रकट हो गई तो वो चाहे बुद्ध हों चाहे कृष्ण हों चाह तो सिद्गुरु भगवान शोरूफ हो गया लेकिन वो परमात्मा वो तो विराठ है सरवत्र है व्यक्ति की इकाई से भी परे है उसको सीमा में बांधा नहीं जा सकता आकार में पिरोया नहीं जा सकता वो इस मूर्ती में भी है उस मूर्ती में भी है वो मंदिर में भी है मस् में भी है काभा में भी है चर्च में भी है उतना ही जितना सिनेगौग में है वो सरवत्र है सब ज дальगें उस को छोटा न करो उसको व्यकति वाची मत बनाओ पर्ची में इस बात पर बहुत जगड़ा हुआ कि परमाइत्मा को क्या माने इस तरी माने कि पुरुस माने ही कहें या सी कहें तो अब तक तो उसको ही ही कहा गया पुरुष के रूप में ही देखा गया पश्चिम में, कृष्यानटी में कहते हैं पिछला पौप जब मरा तो सुर्क के दरवाजे पर गया वहां सेंट पीटर से उसने कहा कि मेरी अनन्द काल से प्यास रही है प्रभू के परमात्मा के दर्शन करने की जल्दी से मुझे दर्शन कराओ सेंट पीटर ने पौप से कहा कि देखो दरवाजा तो मैं खोल दूँगा आपके लिए दर्शन भी आपको परमात्मा के हो जाएंगे लेकिन दो चीज का खयाल कर लेना आपने पृत्वी पर चर्च में परमात्मा को पुरुष के रूप में पूजा है क्राइस्ट के रूप में पूजा है लेकिन वो जिसे आपने परमपिता के रूप में पूजा है वास्तों में वो परम पिता नहीं है, वो परम माता है, यानि इस्त्री रूप में है, परम पिता नहीं, परम माता है, सिंट पिटर ने कहा, आपने जिंदिगी भर परम पिता के रूप में पूजा है, और दरवाजा खोलूगा तो आपको दिखाई पड़ेगा, कि वो परम पिता नहीं, परम म आता है, इस्त्री रूपा है, तो आप चौंक जाओगे, इसलिए पहली बात तो इसके लिए त्यार हो जाओ, दूसरी बात उसने कहा कि इस बात के लिए भी त्यार हो जाओ, कि वो गोरी नहीं है, वो काली है, नेग्रो है, कहते हैं, पोप अपना सिर पकड़ कर बैठ गया, दर्वाजे पर, बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई, पहली बात तो परमात्मा को इस्तिरी मानू, जो कि जन्मों जन्मों से पुरुसमाना है, दूसरी बात उसने कहा कि उसमें भी गोरी नहीं काली इस्तिरी नेग्रो मानू, और नेग्रो को तो हमने कभी चर्च में घुष के से तो इस स्वर को जैसे ही आप रूप देने लगते हैं जैसे ही आकार में बांदने लगते हैं वेसे ही हजार सवाल खड़े होने लगते हैं कि इस्तरी है कि पूरुस है काला है कि गोरा है दुबला पतला है या मोटा तगड़ा है यह भी प्रशन फिर प्रदा होगा कैसा चित्र बनाया जाए उसका, डाड़ी वाला है कि बिना डाड़ी वाला है, ये भी प्रशन पेदा हो जाएगा, उसकी सकल चाइनीज की तरह है, या इंडियन की तरह है, या अंग्रेज की तरह है, तमाम सारे प्रशन खड़े हो जाएगे, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, परम शंती परम आनंद के रूप में ही मनुस्य के जिवन में प्रकट करता है